अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है खैरियत से। आज इंशाअल्लाह जिस वीडियो में जा रहे हैं वो Tahseele ilm चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को पूरा अंत तक देखें। बहुत ही बेहतरीन वीडियो है आज की, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। अक्सर हम लोग किस्से कहानियों में सुनते हैं आब हयात के बारे में। आब हयात जो पी लेगा वो कभी मरेगा नहीं, यानी कि क़यामत तक वह ज़िंदा रहेगा। तो इस आब हयात की क्या कहानी है, क्या स्टोरी है, क्या सच्चाई है, हम लोग ये जानने की कोशिश करें इस वीडियो के ज़रिए से। तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा, बहुत बेहतरीन वीडियो है ये, और अच्छी लगे तो उसको शेयर भी करिएगा और लाइक भी करिएगा और अपने राय comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाया करिए, ताकि जैसे भी वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए आइए बिना देरी के जानने की कोशिश करते हैं ये आब हयात का क्या वाक़या है, क्या इसका रहस्य है, ये आब हयात दुनिया में है भी या नहीं है, सिर्फ ये कहानियों में है या किताबों में है या क्या है इसकी हकीकत है। तो चलिए आइए बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं, उसके बाद बात करते हैं।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक ऐसा पानी जिसे पीने वाला हमेशा के लिए अमर हो जाता है, वो पानी का चश्मा जिसकी तलाश हर ज़माने के बादशाहों और घूमने फिरने वाले टूरिस्ट लोगों ने की है। आखिर वो पानी का चश्मा कहाँ है और उस पानी को दुनिया के किस इंसान ने पिया था? पुराने ज़माने से ही रिसर्चर्स और घूमने फिरने वाले टूरिस्ट लोगों का ये मानना था कि ज़मीन की किसी जगह पर एक ऐसा चश्मा भी मौजूद है जिसके पानी में सभी बीमारियों को ठीक करने के साथ साथ जिस्म को अमर बनाने की ताकत मौजूद है। दुनिया के अलग अलग इलाकों में आब हयात यानी फाउंटेन ऑफ यूथ नामी इस चश्मे का जिक्र मिलता है। आब हयात के मानी आब बका या वो अमृत है जिसके बारे में ये खासियत बयान की जाती है कि जो इस पानी को पिएगा या इसमें नहा लेगा उसे कभी मौत ना आएगी और वो शख्स हमेशा जवान और जिंदा रहेगा। आब हयात को झरना या किसी तालाब की तरह समझा जाता है। शुरुआत से ही दुनिया में कुछ ऐसे लोग रहे हैं जो काफ़ी अमीर और ताकतवर थे। उन लोगों को हमेशा ही ज़िंदगी के ख़त्म हो जाने का या बूढ़ा होने का डर होता था। इसलिए ऐसे लोगों ने पुराने ज़माने में अपनी बढ़ती हुई उम्र को रोकने और इसे पीछे ले जाने के तरीकों की खोज करने की कोशिश की, जिसमें अहद वस्ता के मशहूर बादशाह और जर्नैल शामिल हैं। इतिहास में आब हयात का सबसे पहला जिक्र यूनान के पुराने मशहूर इतिहास के जानने वाले हेरोडोटस की किताबों में मिलता है। हेरोडोटस ने अपनी किताब हिस्टोरिया में अफ्रीका में आबाद एक पुराने कबीले का जिक्र किया है जिन्हें माइक्रोबियन कहा जाता था। ये बहुत ही ताकतवर, जवान, लंबे और खूबसूरत लोग थे जिनकी उम्र कम से कम 120 साल होती थी। इसके बावजूद वो जवान दिखते थे। हेरोडोटस के मुताबिक माइक्रोबियन सहारा रेगिस्तान और अफ्रीका के उत्तरी इलाकों में आबाद थे। माइक्रोबियन की सरजमीन में एक खास किस्म का चश्मा बहता था और ये चश्मे का पानी ही इन लोगों की लंबी उम्र का राज था। हेरोडोटस ने लिखा है कि यूनान का बादशाह जब माइक्रोबियन की सरजमीन में पहुंचा तो उन लोगों ने बादशाह को वो चश्मा दिखाया जिसमें नहाने के बाद बादशाह का जिस्म बहुत ही चमकदार और चिकना हो गया और उसके जिस्म से खास किस्म की खुशबू आने लगी। इस चश्मे का पानी इतना कमजोर था कि इसमें कोई चीज़ तैर नहीं सकती थी, ना लकड़ी और ना ही कोई हल्की चीज़। हेरोडोटस लिखता है कि शायद माइक्रोबियन की लंबी उम्र की वजह इस चश्मे के पानी का लगातार इस्तेमाल करना है। आब हयात का जिक्र इस्लामी किताबों में भी मौजूद है।
और इसके बारे में कई रिवायात नकल की गई हैं। लिहाजा आब हयात और ज़ुल्करनैन के बारे में इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने एक लंबा किस्सा बताया है, जिसके मुताबिक ज़ुल्करनैन जो अल्लाह के एक नेक बंदे और बादशाह थे, फरिश्तों में से एक फरिश्ता उनका दोस्त था जिसका नाम रफ़ाइल था और वो आपसे मुलाकात करता था। एक बार हज़रत ज़ुल्करनैन ने रफ़ाइल से कहा कि आप आसमान में अपनी इबादत की कैफियत को बताइए। इस पर रफ़ाइल रो पड़े और कहा कि आसमान में ऐसे फरिश्ते हैं जो हमेशा हालत क़याम में रहते हैं, कभी बैठते नहीं और कुछ हालत सजदा में रहते हैं जो कभी सर नहीं उठाते और कहते हैं कि ए परवरदिगार, हमने तेरी इबादत का हक अदा नहीं की। यह सुनकर ज़ुल्करनैन रो पड़े और कहा कि ए रफ़ाइल, मेरी ख्वाहिश है कि मुझे लंबी उम्र मिले ताकि मैं इसे अपनी रब की इताअत व इबादत में लगाऊं। इस पर रफ़ाइल ने कहा कि अल्लाह ने एक ऐसा चश्मा पैदा किया है जिसका नाम आब बका या आब हयात है, जिसने भी उस चश्मे का पानी पी लिया उसे कभी मौत नहीं आएगी, यहाँ तक कि वो खुद अल्लाह से अपनी मौत ना मांगे। ज़ुल्करनैन ने पूछा, क्या आप उस जगह को जानते हैं? उसने कहा, नहीं, लेकिन वो चश्मा ऐसी तारीख यानी ऐसी अंधेरी वादी में है जहाँ तक कोई इंसान या जिन्नात नहीं पहुँच पाया। चुनांचे ज़ुल्करनैन ने सारे सालिहीन और उलमा को अपने दरबार में जमा किया और उनसे आब हयात के बारे में पूछा। सारे लोगों ने कहा कि हमें ऐसे किसी चश्मे के बारे में कोई जानकारी नहीं। अलबत्ता एक आलिम ने ज़ुल्करनैन से कहा कि मैंने आदम अलैहिस्सलाम की वसीयत में उन वादियों के बारे में पढ़ा है और ये भी सुना है कि शाम बिन नूह की औलादों में से एक शख्स पैदा होगा जो उस चश्मे का पानी पिएगा और वो चश्मा उसी जगह पर है जहां सूरज डूबता है। लिहाजा हज़रत ज़ुल्करनैन ने सफ़र में निकलने की तैयारी और चश्मे को ढूंढने निकल पड़े। हज़रत ज़ुल्करनैन ने इस सफ़र में अपने साथ हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को भी ले लिया था। ज़ुल्करनैन अपनी फ़ौज के साथ लगातार बारह साल तक यूं ही पश्चिम की तरफ सफ़र करते रहे और एक काफ़ी लंबा सफ़र तय करने के बाद आखिरकार ये लोग उस वादी के किनारे पहुंच गए। ज़ुल्करनैन ने अपनी फ़ौज से छह हज़ार बहादुर सिपाहियों को लेकर उस अंधेरी वादी में दाखिल हुए जिनमें खिज़र अलैहिस्सलाम भी थे। उस वादी में दाखिल होते ही अचानक तूफान आ गया और ज़ोरदार बिजलियां चमकने लगी। ज़ुल्करनैन की फ़ौज बिखर गई और कुछ देर बाद जब तूफान थमा तो हज़रत ज़ुल्करनैन दाहिनी तरफ जा पहुंचे, जबकि खिज़र अलैहिस्सलाम बाएं तरफ चले गए। खिज़र अलैहिस्सलाम इस अंधेरे रास्ते में भटकते हुए चश्माए हयात तक जा पहुंचे। आपको सख्त प्यास लगी थी, लिहाजा आपने उस चश्मे का पानी पिया, उसमें गुस्ल किया और उस पानी से वुज़ू बनाया। ये चश्मा दूध से ज़्यादा सफ़ेद और शहद से ज़्यादा मीठा था। वहीं ज़ुल्करनैन उन अंधेरी वादियों से गुजर कर बाहर निकल गए, लेकिन उन्हें वो चश्मा नहीं मिला क्योंकि आब हयात ज़ुल्करनैन के मुकद्दर में नहीं था, जबकि उस पानी को पीने की वजह से हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को क़यामत तक की ज़िंदगी मिली और आप हमेशा ज़िंदा रहेंगे। द अलेक्जेंडर रोमांस नामी फ़ारसी लेखक जो दुनिया की सबसे बड़ी हुकूमत कायम करने वाला बादशाह सिकंदर आज़म के बारे में लिखी गई है, उसमें भी आब हयात का जिक्र मिलता है, जिसमें बताया गया है कि सिकंदर आज़म अपने सिपाहियों के साथ चश्मा हयात की तलाश में निकला था और लंबे सफ़र के बीच वो उस अंधेरी सरजमीन के करीब जा पहुंचा था। कहते हैं कि जब सिकंदर अपने सिपाहियों के साथ उस अंधेरी वादी में पहुंचा तो उसे एक नदी मिली। उसने उस नदी के किनारे पड़ाव डाला और उसने खाने के लिए मछलियां और परिंदों को पकड़ा, लेकिन जब सिपाहियों ने उन परिंदों को उस नदी के पानी में धोया तो वो दोबारा जी उठे और वहां से उड़ गए। सिकंदर आजम का मानना था कि वो नदी जन्नत के किसी नदी से बहकर इस ज़मीन पर आ रही है, इसलिए इसमें ज़िंदगी देने की ताकत मौजूद है। उस पानी को सिकंदर ने पिया या नहीं और वो सरजमीन कौन सी थी, इसके बारे में इतिहास में कोई जानकारी नहीं मिलती। अगर गौर करें तो इसी तरह का वाकया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान मजीद में मौजूद है, जिसमें आब हयात की तरफ इशारा किया गया है।
वाक़या कुछ यूँ है कि मूसा अलैहिस्सलाम एक बार बनी इसराइल में खुतबा दे रहे थे तो एक शख्स ने पूछा कि लोगों में सबसे ज़्यादा इल्म किसके पास है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मेरे पास। इस पर अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पैगाम भेजा कि आपको मेरा एक बंदा मिलेगा जो दो दरियाओं के मिलने की जगह पर मौजूद है, यानी जहाँ दो दरिया का पानी मिलता है वहाँ मौजूद है, जिसे मैंने अपने उलूम में से एक इल्म अता किया है जो आपके पास नहीं है। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे मिलने की ख्वाहिश की। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि अपने साथ एक मुर्दार मछली को ले लीजिए और दो दरियाओं के मिलने की जगह पर जाइए और जहाँ वो मछली गुम हो जाए वहीं आपकी मुलाकात उस बंदे से होगी। लिहाजा मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने एक खादिम को साथ लिया और मरी हुई मछली के ऊपर नमक लगाकर थैले में रखा और साथ लेकर सफ़र पर निकल पड़े। जब वो चट्टानी इलाकों में पहुंचे तो उस थैले को एक चट्टान के ऊपर रखा तो अचानक वो मछली जिंदा हो गई और झरने के एक रास्ते के जरिए नदी में चली गई। जिस जगह वो मछली गुम हुई उसी जगह मूसा अलैहिस्सलाम की मुलाकात उस बंदे से हुई जिसका नाम खिज़्र अलैहिस्सलाम था। अब सवाल यह है कि वो मछली जो मुर्दा थी वो जिंदा होकर उस दरिया में कैसे चली गई? लिहाजा इमाम इब्न कसीर और तिबरी जैसे जलीलुल कद्र मुफस्सिरीन का कौल है कि जिस चट्टान पर मूसा अलैहिस्सलाम ने उस मछली को रखा था उसके नीचे आब हयात का चश्मा था और उसी पानी के छींटे पड़ने की वजह से मछली जिंदा हो गई थी। इसी तरह एक लातीनी सयाह जॉन मैंडेविल की किताब the travel source John Mandeville में भी चश्मा हयात का जिक्र मिलता है, जिसके मुताबिक हिंदुस्तान के दक्षिणी इलाकों में मौजूद कोलाम यानी मालाबार की खाड़ियों में बहुत सारे पहाड़ हैं और उसी जगह पर आब हयात का वो चश्मा मौजूद है। अपनी किताब में जॉन मैंडेविल ने लिखा है कि सफ़र के दौरान जब वो कोलाम के इलाकों में पहुंचे तो वहां उन्हें एक ऐसा कुआं मिला था जिसमें अलग अलग मसालों की खुशबू आती थी और वो खुशबू हर घंटे बदल जाती थी। आसपास रहने वाले लोगों के मुताबिक इस कुएं के पानी से बीमारियां ठीक होती थी और इसका पानी पीते रहने से इंसान बहुत लंबे वक्त तक जवान बना रहता था, जिसे will of youth कहा जाता था। ग्यारहवीं सदी में आब हयात की कहानियां फिर से तब मशहूर हुई जब साल ग्यारह सौ पैंसठ ईस्वी में प्रिस्टन जॉन ने बाज़ नदीनी बादशाह को एक ख़त लिखा जिसमें उन्होंने अफ्रीका के एक इलाके का जिक्र किया था। उनके मुताबिक इथोपिया के करीब एक वाटर ऑफ फाउंटेन यानी चश्मा था जिसके पानी में यह खासियत थी कि उसमें नहाने वाले शख्स की उम्र तीस की हो जाती थी, चाहे वो कितना ही बूढ़ा क्यों ना हो। ईसाइयों की किताब यूहन्ना के मुताबिक जो शख्स भी आब हयात के उस चश्मे में दाखिल होगा उसके जिस्म में मौजूद हर तकलीफ और हर जख्म ठीक हो जाएगा। जबकि एक नज़रिया ये है कि आब हयात ज़ेर ज़मीन यानी अंडरग्राउंड दुनिया में मौजूद है। कई रिसर्चर्स ने ज़ेर ज़मीन को खोजने के दावे भी किए हैं, लिहाजा मुमकिन है कि आब हयात ज़मीन के अंदर किसी जगह पर मौजूद हो और ताक़यामत उसे इंसानी नज़रों से छुपा दिया गया हो। हालांकि मेरे दोस्तों, आब हयात को लोग किस्से और कहानियों के अलावा कुछ नहीं समझते और इसकी एक बड़ी वजह यह है कि आब हयात का जिक्र ना तो कुरान की किसी आयत में है और ना ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की किसी रिवायत में है। आब हयात के बारे में यही जानकारी किताबों में मिलती है, जबकि असल हकीकत तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। तो मेरे दोस्तों।
तो दोस्तों, ये था हमारा रिएक्शन जो हमने देखा आब हयात के बारे में। आब हयात एक ऐसा पानी था जिसको लोग पीते हैं तो समझ लीजिए अमर हो जाते हैं, वो पी कभी भी बूढ़े नहीं होंगे, कभी वो मरेंगे नहीं, क़यामत तक जिंदा रहेंगे। आब हयात की हकीकत सच्चाई हमने जान लिया, लेकिन आब हयात कुरान शरीफ में कहीं इसका कोई जिक्र नहीं है। और दूसरी बात, हमारे प्यारे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कभी इस आब हयात के बारे में नहीं बताया, किसी भी सहाबा को नहीं, कहीं से कोई रवायत नहीं मिलती। बाकी तमाम लोगों ने आब हयात के बारे में लिखा है, अब है या नहीं है तो अल्लाह ही बेहतर जाने, और आब हयात की क्या सच्चाई थी अल्लाह बेहतर जाने। इस वीडियो के जरिए हमने जो जाना कि आब हयात उस वक्त था या नहीं था, जो भी था, कौम जो पीती थी उस पानी को जवान रहती थी और लंबी उम्रें होती थी। ज़ुल्करनैन भी हज़रत वहाँ तक पहुँचे, लेकिन वो वहाँ से निकल गए, पी नहीं पाए उस पानी। तो यह सच्चाई थी, यह हकीकत थी आब हयात की। तो इंशाअल्लाह आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर जरूर करिएगा। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।